कैसे आप लोग? तो अभी फरवरी के फर्स्ट वीक में union finance minister Nirmala Sitharaman ji ने 2023-24 बजट पेश किया था। उसी बजट में एक स्कीम को अनाउंस किया गया था। स्कीम का नाम है mishti scheme, okay. Full form है mangrove initiative for shoreline habitat tangible income, okay, ये फुल फॉर्म है। अब इसका एम क्या था? तो इस स्कीम को लॉन्च करने का एम था mangrove plantation along the coast line and on salt pan island. तो हमारे इंडिया का जो मेन लाइन आइलैंड का जो कोस्ट लाइन है, हमारे इंडिया का जो मेन लैंड कोस्ट लाइन जो लेंथ है उसका लेंथ क्या है? तो 6100 किलोमीटर। एक्चुअली ओवरऑल कितना है, जिसमें अंडमान और लक्षद्वीप ये दोनों को इंक्लूड कर देंगे तो seven thousand six hundred, seven thousand one hundred या 200 के अप्रॉक्स है। और मेन लैंड का कितना है तो 6100। तो ये मेन लैंड इंडिया के लिए कोस्टल का, कोस्टल पे मैंग्रोव का प्लांटेशन करना है। अब इसे बेनिफिट क्या मिलेगा और क्यों करना है सब हम आगे पढ़ेंगे एक एक करके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इतना ध्यान रखना कि इसको twen-, 2023-24 के बजट में पेश किया गया था और नाम है मिष्टी स्कीम, फुल फॉर्म है mangrove initiative for shoreline habitat and tangible income. Then अभी हम पढ़ेंगे कि ये mangrooves क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पढ़ेंगे mangrooves क्या है, फिर इसका बेनिफिट क्या है, फिर गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव। तो फर्स्ट ऑफ ऑल mangrooves, तो ये स्मॉल एंड शॉर्ट श्रब्स होते हैं, छोटे छोटे plants trees along the coast line. सबसे ज़्यादा कहाँ मिलते हैं? तो वेस्ट बंगाल, सुंदरबन डेल्टा है ना, वहाँ ये मिलेंगे। Okay, grow in coastal saline water, खारा पानी जो होता है ना समुद्र का, वहाँ ये ग्रो करते हैं। एक्चुअली ये फ्रेश वाटर स्पीशीज है, बट इन्होंने खुद को अडॉप्ट कर लिया है, इसके लिए सलाइन वाटर में ये ग्रो करते हैं। अब सलाइन वाटर है तो ऑक्सीजन सलाइन वाटर में कम रहता है compare to fresh water. Fresh water में ऑक्सीजन ज़्यादा रहता है, तो ऑक्सीजन लेने के लिए ये अपने रूट्स को डेवलप करते हैं और ऊपर लाते हैं पानी के ऊपर। आप ये देख रहे हो ना, ये ऊपर लाते हैं। रीज़न क्या है? For the intake of oxygen. Plants की ग्रोथ के लिए ऑक्सीजन को तो रिक्वायरमेंट होता ही है, तो इसके लिए इसमें छोटे-छोटे न्यूमेटाफोर्स होते हैं। न्यूमेटाफोर्स एक टाइप के पोर्स होते हैं जो कि ऑक्सीजन को इंटेक करते हैं। ये mangrooves है। ओके, तो सलाइन वाटर के आसपास ये फाउंड किए जाते हैं ऑक्सीजन का इंटेक करने के लिए। इनके अंदर न्यूमेटाफोर्स होते हैं और ये जो खुद इसके अंदर जो सीड्स होते हैं ना, ये खुद ही सीड्स यहाँ गिरते हैं और ग्रो हो जाते हैं अपने आप। इनको प्लांटेशन करने की जरूरत नहीं, अपने आप ये ग्रो हो जाते हैं। देन हम पढ़ेंगे बेनिफिट्स। अब बेनिफिट्स क्या क्या है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल वुड, जो वहाँ के लोग रहते हैं इसका यूज़ टिम्बर, फ्यूल उसके लिए करेंगे। देन सेकंड लिवलीहुड। अब mangrooves जो है वो बहुत लोगों को लिवलीहुड देता है। कैसे? तो mangrooves के आसपास wild life sanctuary, national park, tourism आते हैं, तो वहाँ पे जनरेट होता है जॉब, ठीक है, उनको इनकम आता है, इसके थ्रू उनका लिवलीहुड चल जाता है। Then fishing, fishing is the main occupation, वहाँ फिशिंग करते, सेल करते हैं। श्रिम्प, श्रिम्प का कल्टीवेशन mangrooves के आसपास आजकल मतलब लो-, अ, गवर्नमेंट लोगों को इनिशिएट कर, अ, इनिश-, अ, नए स्कीम्स दिए हैं जिसके थ्रू लोग mangrooves में, mangrooves के आसपास श्रिम्स का कल्टीवेशन कर रहे हैं। देन कोस्टल प्रोटेक्शन, ये कोस्टल को प्रोटेक्ट करता है कैसे? सुनामीज, फ्लड्स। 2004 में जो इंडियन ओशन में सुनामी आया था तो तमिलनाडु का एक विलेज था, उसने उस विलेज को पूरा प्रोटेक्शन दिया था, बचा लिया था, बाकी सब जगह डिस्ट्रॉय हो चुका था, लेकिन वो विलेज सेफ था, रीज़न था mangrooves. तो mangrooves जो है वो 5 टाइम्स मोर बैरियर प्रोड्यूस करता है। जो हम नेचुरल जो एक प्रोटेक्शन बना के रखेंगे, जो दीवार या वगैरह जो भी कुछ प्रोटेक्शन है, उससे 5 टाइम्स ज़्यादा ये mangrooves कोस्टल को प्रोटेक्ट करता है। देन टूरिज्म, अब ऑब्वियसली वहाँ अगर mangrooves है तो बहुत सारे wild life sanctuary, boating, fishing ये होंगे तो टूरिज्म आएंगे, और इसी टूरिज्म से जनरेट होगा लोगों का लिवलीहुड, ठीक है, वहाँ लो। देन क्लाइमेट रेगुलेशन, अब हमें पता है कि ओशन सी ओ टू को एब्जॉर्ब करता है 50%, लैंड सी ओ टू को एब्जॉर्ब करता है, देन ट्रीज एब्जॉर्ब करता है, तो वैसे mangrooves भी सी ओ टू को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, कार्बन स्टोरेज है। तो कितना times? 3 times more than tropical forest. अब आप इक्वेटोरियल रीजन में जाओगे तो वहाँ पे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रहता है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी क्या करता है? कार्बन को एब्जॉर्ब करता है, बट ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट से 3 गुना ज़्यादा कार्बन को एब्जॉर्ब करता है। देन एक और आएगा एक्वाकल्चर एंड फिशरीज, ये तो सभी जगह होता है एक्वाकल्चर एंड फिशरीज, जहाँ जहाँ mangrooves आपको मिलेंगे एक्वाकल्चर एंड फिशरीज आपको वहाँ देखने मिलेंगे। Then mangroves in India, status क्या है इंडिया में? तो इंडिया में इसका स्टेटस है, पहला स्टेट है सब जहाँ सबसे ज़्यादा mangrove प्रेजेंट है, तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा सुंदरबन डेल्टा 42% यहाँ आपको मिलेंगे। देन सेकेंड गुजरात, ओके, आप सामने याद रख लेना, यहाँ वेस्ट बंगाल, देन इसके सामने चले जाओ गुजरात, तो फर्स्ट वेस्ट बंगाल देन गुजरात 23%। देन गुजरात से सीधा कहाँ आना है? अंडमान, थर्ड नंबर पे 12%, ओके। देन अंडमान सीधा कहाँ जाना है? फोर्थ आंध्र प्रदेश। तो ऐसे आप टॉप याद रखना, वेस्ट बंगाल, गुजरात एंड अंडमान, और लास्ट में है ये केरला, केरला लास्ट में है। देन गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव देखते हैं, तो दो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट के। अंडर EPA एक्ट 1986, EPA क्या है? एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986, उसके अंडर कोस्टल रेगुलेशन जोन को बनाया गया है। उसका काम क्या है? To so to regulate the coastal mangroves, हमारे इंडिया के कोस्ट लाइन पे जितने भी mangrooves हैं उनको रेगुलेट करना। देन सेकंड क्या है? Integrated coastal zone management project, okay. तो इसके ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है? ICZMP। ये क्वेश्चन पूछ लग सकता है कभी कि जो प्रोजेक्ट है इंटीग्रेटेड कोस्टल जोन मैनेजमेंट, तो ये किसके अंदर है? तो MOEFCC, ministry of environment forest and climate change, इस मिनिस्ट्री के अंदर है। देन एम क्या है इसका? तो एम है conservation and protection of coastal resource, plantation of mangroves, ये इसका एम है, ओके। अभी रिसेंट में गवर्नमेंट ने और भी कुछ इनिशिएटिव लाए, जैसे कि श्रिम्प कल्टीवेशन, mangrooves को बीच में आप mangrooves के आसपास श्रिम्प कल्टीवेशन करो, तो ऐसे बहुत कुछ इनिशिएटिव आते रहेंगे। जैसे जैसे इनिशिएटिव कुछ आएंगे इसके रिलेटेड, mangrooves के रिलेटेड, या जो भी वीडियो बना रहा हूँ मैं आपको अपडेट करते जाऊँगा, ओके, थैंक्स।